नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप के अच्छे होंगे तो आज लेकर रहा है नया जुगाड और नया टिप्स तो चलिए नादेरी करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों आज का मेरा जो फर्स्ट आइडिया है वह कूकर को लेकर कूकर में हम जब चावल बनाते हैं तो मार देखिए पानी जो उबल के सीटी नहीं सीटी मारता है फिर भी फेकने लगता है तो इसका क्या रीजिन है वह बताने वाले हैं आप लोग को कि जब भी अगर हमारा सीटी अच्छा से साफ ना हो जब भी बरतन मांजिए साफ सफाई कीजिए तो इ पानी नहीं निकलेगा और एक काम है कि जब भी हम लोग दाल बनाते हैं तो हल्दी पिला पिला वाला लग जाता है दाग धबा तो यहां पर दाग धबा ना लगे पिला उसके लिए सीटी में देखिए इस तरीके से तेल लगा लिजेगा तो भी काम बन जाएगा और पानी पीन इस तरीके से साड़ी पहनते हैं तो साड़ी लगा के पीन लगाते हैं जब पल्लू में इस तरीके से तक क्या होता है कि साड़ी फट के और बलाउज फट के क्या होता ना कि अंदर पीन घुश जाता है पीछे के तरफ तो यहां पर एक काम करना है कि अगर घर में कोई मोती एक हो तो मोती लगा के पीन लगा ये नहीं तो छोटा सा एक बिंदी ले लिजे कोई भी मैचिक बिंदी भी नहीं भी रहेगा फिर भी अंदर से लगाना होता है साड़ी में तो इस तरीके से सैप्टी पीन में सबसे पहले लगा लिजे और बिंदी को बिंदी को लगान तो आई होपके दोस्तों पसंद आया हो तो लाइक किजिएगा तो चले देख लेट नेक्स टिप हमारा है दातों को ले कर देखिए आज हम मोती जैसे चमकाने के लिए दात घर पर घरेलू उपाय बताने वाले हैं यहां पर देखिए एक हम बनाने वाले हैं एक सेलूसन तो यहां पर कॉलगेट ले लिए हैं चोटी से कटोरी ले लिए उसके बाद कॉलगेट थोड़ा सा नीमू का रस्ट चाहिए यह टिप्स को दोस्तों मही सब्ता में एक बार जरूर करिएगा तो आपके दात मोती जैसे चमकने लगेंगे तो हमने बच्चे को यही करने के यह एक दिन का हम बना रहे हैं अगर डेली धोना हो तो इतना ही बना के धोईए देखिए अच्छे से इसे सभी चीजों को मिक्स कर लेना है उसके बाद क्या है ना कि बरस लेके बरस में लगा के और अच्छे से धोईए यह सबता हमें एक बार धोईएगा तो दात आप ले ऊच्छे से दो रही है ऑर कुछ भाते भी लाय है अच्छे से इसे हम बोले की रगण के बच्चे से रगण लेते ईसे कुछ तो फरक हुआ है पहले के दाथ से है ना दोस्तों तो बताईएगा कि कैसा लगा जुगाड ये घरेलु जुगाड जरा सभी अच्छा लगाओ तो आप लोग भी ट्राइ कीजिएगा और कॉमेंट करके बताईएगा तो चले देख रहते हैं नेक्ष्ट आइडिया नेक पॉडर कपड़ा दोने वाला उसके बाद ले लेना है हाप चम्मच यहां पर खाने वाला सोडा उसके बाद लेंगे हाप ढखकन विनेगर विनेगर का यहां पर कमाल देखे दोस्तों कि इस तरीके से मेरा सेलुषन बनकर हो गया है तैयार तो चलिए इसे हम ट्वाइलेट साप करने से बचिएगा यह सब्ताह में एक बार जरूर साप कीजिए और इसे एक दो रोज पर बना के सेलुषन को डालिएगा तो बहुत ही लाब मिलेगा वीडियो जड़ा सभी यूजफल लगा हो आज का तो लाइक सेयर सब्सक्राइब